हाई गाई जय अनुमान स्वागत आप सभी का आपके अपने चलन अमीता हुजा जहाँ कोशिश लगतार करिया कि सारे अपडेट के साथ आप तक हर एक इंफरमेशन पुचानी के हमारी बनी हुई है गाईज आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगर आप इंडिया के टॉप फाइफ आईटी में सीएज ब्रांच अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपने जो जेई का स्कोर केलिपलेट किया है वो क्या मार्क्स हैं जिस पे आपको टॉप फाइफ आईटी में सीएज मिल सकती है या इसको मैं कर ऐसे बोलूं ऐसे आपका क्या वो सेफर स्कोर है जो आपने भी जेए के 360 में से जो आपके मार्क्स आये हैं उस पे आप मान सकते हैं कि आपको टॉफ फाइटी में करीबन 250-270 के आसपास आ रहा होगा तकरीबन और यह थोड़ी से रेंज दस से पंदा नंबर क्योंकि पेपर का लेवन इस बार डिफिकल्टी साइड काफी हाईयर साइड डिफिकल्ट चला गया इसलिए 10 से पंदा नंबर का डिफरेंस आप इसमें रेंज वाई जरूर लेक ओभी से कडिगरी में जिन बच्चों का स्कोर 225 अबव आ रहा है उन बच्चों को CS मिलने के IAT बामे में संभावना है EWS में जिन बच्चों का स्कोर करीबन 230 से उपर आ रहा है उनको कही न कहीं IAT बामे में CS मिलने के संभावना है SC वाले बच्चा जिसका स्कोर 140 से उपर ह उस बच्चे को IIT बाउमे में CS मिल सकती है ST में भी जिसका स्कोर करीबन 130 से ऊपर है कहीं उसको IIT बाउमे में CS ब्रांच मिलने के संभावना बन सकती है IIT देली के अगर मैं बात करूँ जिन बच्चों का स्कोर 240 से 230 भी अगर स्कोर थोड़ा बत बोले 230 से 250 के असपास कुछ आ रहा है उनको IIT देली में CS मिल सकता है जन्न के डिगरी को OBC के बच्चों को जिनका स्कोर 210 से 220 के असपास आ रहा है फिर बात रिपीट करूँगा 10,2,15 मार्क्स 10 से 15 नंबर का डिफरेंस आप हाईर साइड और लोवर साइड जरूर केल्पूलेट करके चलिएगा क्योंकि इतना डिफरेंस आ जाएगा OBC में जिनका स्कोर 210 से 220 EWS में जिसका स्कोर 200 से 210 ST में जिसका स्कोर 130 से 140 ST में जिसका स्कोर 110 से 120 आ रहा है उसको IIT दिल्ले में CS ब्रांच मिल ले की possibility है अब बात करें इंडिया के अगले टॉप 3 to 5 IIT में IIT मदरास, कानपूर और खड़कपूर में जिन बच्चों का जनरल कडिगरी है जिनका स्कोर करीबन 220 से 230 या 210 से 230 माल लेजी आप जनरल में जिनका स्कोर आ रहा है उनको IIT मदरास, कानपूर और खड़कपूर में CS मिल सकती है OBC में जिनका स्कोर 200 से 210 के आसपास है EWS में 200 से 210 ST में जिनका स्कोर 120 से 130 और ST में जिसका स्कोर 110 से 120 आ रहा है 110 से 120 आ रहा है ST में जिनका स्कोर उनको मदरास, कानपूर और खड़कूर में CS branch मिलने के संभाव न बन सकती है हाला कि ये जो marks की थोड़ी से range है ये 10 से 15 नमबर higher side और lower side difference जरूर आएगा क्योंकि paper का level इस बार बहुत जादा अच्छा है बच्चों के उतने बहुत जादा अच्छे marks नहीं आ रहे है इसलिए कम marks पे भी अच्छे college के branches मिलने के अच्छे IT के अच्छे branches मिलने के possibility इस बार जादा दिखाई दे रहे है करियर के updates के मरते चुट रहे है Wish you all the best, जै अनुमान, बबाई